तुझे किसी के साथ की जरूरत नहीं तेरे माते पर तेरी तकदीर लिख रही है और ये मेनत बता रही है दोस्त तेरी मजल बहुत करीब दिख रही है कुछ लोगों को लगता है मैं उनके बिना रहा नहीं सकता निकलो ने बस्ती का भाले ही पूरी की पूरी तुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए हालात मुश्किल हो जाए और चीख चीख कर तुमसे कहे कि तुम बुरी तरह हार चुके हो मगर जब तक तुम्हें अपने आप पर भरोसा है तब तक कोई भी कहीं भी और कभी भी तुम्हें हारा नहीं पाएगा है मैनत फून में मेरे मुश्किलों से कैसे डूजाना मैं उपर वाले का हाथ पकड़ पीछो जमीन पर रहने वालों से क्या घबराना है हमारा अंदाज ही कुछ ऐसा है जनाब कि देखने वालों को क्यूट और जलने वालों को एटिट्यूड लगता है अर्या डार्लिंगे सब को पता दिन सा जादा रात हो काली और तु हमें छोड़ने की बात कर रही निगार पोसिवाली हर चीज का वक्त होता है अभी उसका वक्त चल रहा है हमारा वक्त थाने दो मिलूगा ज़रूर लेकिन अभी नहीं लड़ने की मसोचियो हम सारे प्रीपी के मारेंगे लोगों का ताना खरीदना है एक दिन पूरा जमाना खरीदना है जवाब बन जाएंगे हर उस सवाल का जिसने मजाक उड़ाया था मेरे हाल का महनत को मजाक नहीं मजा बना के रखो तभी तो अपनी जिन्दगी अपने हिसाब से जी पाओगे घड़ी तो पैन नहीं रखी कोई करसे अच कह रहा हूँ ताइम आने वाला है अपना ये जो लोग दूसरों के सक्से जोने पे बोलते हैं न कि तुमारी किस्मत अच्छी थी तो बेटा किस्मत अच्छी नहीं थी उनकी मेनत जान लेवा थी अब मुझे किसी से कोई उम्मीद भी नहीं है कि मेरी महनत पे आपे कोई मेरे लिए तालिया बजाए क्योंकि बहुत करीब से देख लिया कि बिगडे को सवारने के लिए बहुत कम और महनत पे मूतने के लिए भमा भम आते हैं लोग अगर 20 से 25 की उमर में तुम्हारे सपने तुम्हे सोने ना दे तो समझो जिन्दा हो तुम और इस उमर में तुम चैन की निंद सो रहे हो तो पता नहीं क्यों जिन्दा हो अरस किया है अपने लिए लड़े तो हम बुरे हो गए या अपने लिए लड़े तो हम बुरे हो गए या तो नीन पुरी हो गई या तो क्वाब पुरे हो गए अ सची बात बतारा खोने गरीब का सहारा दस अजाल डिपोजिट दो अजार बाई ये इज़त फिज़त तो बाद में मिलेगी मेरे भाई पहले तो बेज़ जती होगी आज वह आपको दबाएंगे करो आपकी बेटी को दबाएंगे और लोग बात करेंगे आप अच्छा करोगे तो भी करेंगे उनका काम है बात करने का तो आप लोग अगर चाहते हो कि आपकी काम्यादी ना रुके तो सिर्फ अपना टैलिंग खुदा मेहफूज रखे हमको इन तीनों बलाओं से, हकीमों से, वकीलों से, हसीनों की निगाओं से फाल तु लोगों पर ध्यान नहीं देता, मैं सुनता हूँ बस अपने आपका, तु होगी तेरे पापा की सहजादी, मैं भी किंहू अपने बापका जुनून की आग जलाते जलाते बदल गई जिन्दगी, लोग कहते थे क्यों वक्त बरबाद कर रहा है, मैंने कहाँ देख, पसीना बहाते बहाते बदल गई जिन्दगी सो साल जिन्दा रहने के लिए सो साल के उम्र जरूरी नहीं, सिर्फ एक दिन में ऐसा काम कर जाओ, जिससे दुनिया तुम्हें सो साल तक याद रखे उन लोगो की सोच के मुझे बहुत हसी आती है, जो कभी मेरी हार पर हसा करते थे खुद के सपने के पीछे इतना भागो की एक दिन तुमसे मिलना, लोगो का सपना बन जाए अपने आपको बनाने के लिए अपने आपको दाव पर लगाना भी जरूरी होता है इस संघर्ष में आपका सबसे करीबी मित्र कौन? आपका मनी और ये जो सबसे करीबी मित्र है अगर ये कमजोर हो जाए जिसको गर के राशन का निपता डबा खाकर बोडी बना ली वो भी बोल देता ऐसी बात अजी डबे से च्रीर निपनता मेरे बाई लोगा कौन उठाएगा जिम में तुमारा बाट कि जब सब सो रहे थे तो हम जाग रहे थे किसी की याद में नहीं जिम में दारियों में जाग रहे थे इतना चोटा नहीं था मुकाम हमारा कि कुछ रात जागने से काम चल जाता कभी आँख लग भी गई तो हमारे होसले भाग रहे थे हर शक्स ने अपने तरीक से इस्तमाल किया मुझे और मैं समझता रहा कि लोग पसंद करते हैं मुझे डर का पता नहीं पर खौप इठा देंगे जिम जाते बेटा माहोल उठा देंगे